नमस्कार, मैं हूं विजय विद्रोही। तो आज हम बात करेंगे bengal और Bihar कनेक्शन की। क्या Bihar में bjp गठबंधन की जीत का bengal से कोई कनेक्शन है? क्या विकास का डबल इंजन जो Bihar की पटरी पर दौड़ रहा है, या ऐसा दावा किया जा रहा है कि अब से दौड़ेगा, क्या यही विकास का डबल इंजन bengal की पटरियों पर भी दौड़ेगा? लेकिन पहले दो शब्द तेजस्वी यादव के लिए। तेजस्वी यादव ने चुनाव लड़ा, बहुत अच्छा चुनाव लड़ा, मजबूती से चुनाव लड़ा, किनारे पर आकर नैया डूब गई वो अलग बात है, लेकिन अब उनको करना क्या है? मुझे लगता है कि अब तेजस्वी यादव को चुनाव आयोग का रोना रोना बंद कर देना चाहिए। जनादेश महागठबंधन को मिला है, गठबंधन को नहीं मिला है, ये रोना बंद कर देना चाहिए और आगे देखना चाहिए। नीतीश कुमार की सरकार के खिलाफ संघर्ष करना है, विधानसभा के अंदर संघर्ष करना है, सड़क पर उतरकर संघर्ष करना है, एक शैडो मंत्रिमंडल बनाना है, नीतीश कुमार के मंत्रियों के पीछे परछाई की तरह लग जाना है। 19 लाख रोजगार के नए अवसर नीतीश कुमार की सरकार पैदा कर पाती या नहीं कर पाती, इस मुद्दे पर घेरना है तेजस्वी यादव को। तेजस्वी यादव अगर पूरे 5 साल इस काम में लगे रहते हैं तो बहुत बड़े नेता बनकर उभरेंगे। अगर लोभ लालच में नहीं फंसते हैं तो लालू की जो सियासत की गाड़ी जहां आकर अटक गई थी उससे कहीं ज़्यादा उनकी गाड़ी आगे तक जाएगी, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन इसमें भी कोई दो राय नहीं है कि नीतीश कुमार चौथी बार मुख्यमंत्री पद की शपथ लेने वाले हैं। इसमें भी कोई दो राय नहीं है कि नीतीश कुमार का सियासी कद कम कर दिया गया है। मीडिया में आ रहा है कि नीतीश की सरकार में नीतीश की पार्टी के जितने मंत्री होंगे उससे दुगने मंत्री शायद bjp के होंगे। मलाईदार मंत्रालय, प्रभावशाली मंत्रालय उनके पास रहे होंगे। मीडिया में ये आ रहा है कि 2-2.5 साल बाद नीतीश कुमार को उपराष्ट्रपति बना दिया जाएगा। bjp अभी से उनके रिटायरमेंट प्लान की तैयारी कर रही है। अब नीतीश कुमार के पाले में गेंद है, उन्हें तय करना है कि उन्हें करना क्या है। चौथी बार मुख्यमंत्री बनना है, 2 बार उपराष्ट्रपति बनना है, या ये सब जो सत्ता के जी जंजाल है इन सबको छोड़ देना है, इन सब से हट जाना है। अब बड़ा सवाल उठता है, भाई 3 बार आप मुख्यमंत्री रह लिए, चौथी बार भी बन जाओगे तो क्या हो जाएगा? 2-2.5 साल बाद उपराष्ट्रपति भी बन जाओगे तो क्या हो जाएगा? देश की सेवा करनी है तो इससे आगे नीतीश कुमार कर सकते हैं, क्योंकि नीतीश कुमार का व्यक्तित्व ऐसा है।
पूरे देश में एक खालीपन है, विपक्ष की दृष्टि से देखा जाए एक वैक्यूम है, जिसे नीतीश कुमार भरें, ऐसी उम्मीद बहुत से लोग अभी भी लगाए हुए हैं। मोदी सरकार के खिलाफ अगले 4 साल मोर्चा खोल सकते हैं नीतीश कुमार, इसकी भी एक प्रबल संभावना ये देश देख रहा है। पूरा देश इंतजार कर रहा है कि कोई एक शख्स ऐसा आए। जयप्रकाश नारायण जेपी के वो चेले रहे हैं। जेपी की पूरी क्रांति, संपूर्ण क्रांति नहीं हो पाई थी, अधूरी क्रांति रह गई थी। इस अधूरी क्रांति को संपूर्ण क्रांति में बदलने का इससे बेहतर मौका नीतीश कुमार को कोई दूसरा मिलने वाला नहीं है। अब सवाल उठता है कि नीतीश कुमार सुख सुविधा सहूलियत की राजनीति करेंगे या कांटों भरा संघर्ष भरा रास्ता चुनेंगे। आगे आते हैं अब bengal पर, जो bihar से सटा हुआ है। Bihar की जीत से प्रधानमंत्री मोदी गदगद हैं, पूरी bjp गदगद है। आखिर क्यों ना हो, 2019 के लोकसभा चुनाव के बाद विकास का डबल इंजन झारखंड में 5 साल बाद पटरी से उतर गया था। दिल्ली में फिर हार हुई, यानी पटरी में विकास का डबल इंजन चढ़ा ही नहीं। महाराष्ट्र में आउटर पर अटक गया, शिवसेना गच्चा दे गई, शिवसेना अपने इंजन को आगे भगा ले गई। शरद पवार और कांग्रेस से हॉर्स पावर इकट्ठा करके और मुख्यमंत्री बनकर बैठ गई उनके उद्धव ठाकरे। हरियाणा के अंदर डबल इंजन खट्टर का और मोदी का तो है, लेकिन उसमें एक छोटा इंजन दुष्यंत चौटाला का भी लग गया है। ये डबल इंजन इधर जाता है तो वो इंजन सिंगल इंजन पीछे की तरफ खींचने की कोशिश करता है। तो अब खुशी मिली है bihar में, जहां डबल इंजन है, जहां नीतीश कुमार का सियासी कद कम हो गया है, जहां bihar में bjp की सीटें बढ़ी हैं और bjp बड़ी उत्सुकता से bengal की तरफ देख रही है। bengal में bjp के पास बहुत सारे विकल्प हैं। वो चाहे तो डबल इंजन के नारे के आधार पर चुनाव लड़ सकती है, वो चाहे तो एनआरसी और सीएए का मुद्दा उठा सकती है, वो चाहे तो अवैध रूप से ठहर रहे बांग्लादेशियों को दीमक कह सकती है, वो चाहे तो बंगाली नॉन बंगाली जैसे मुद्दे, मुसलमानों की तुष्टिकरण के मुद्दे उठा सकती है। लेकिन ममता के पास इतने विकल्प नहीं हैं। ममता जिस ढंग से कोरोना से जूझ रही है या कोरोना से उनकी सरकार जिस ढंग से जूझ रही है, उसको लेकर ममता बैकफुट पर है। तृणमूल कांग्रेस के जो ज़मीनी स्तर पर कार्यकर्ता हैं उन पर भ्रष्टाचार के आरोप लगे हैं, इससे mamata banerjee बैकफुट पर है। वाम मोर्चा और कांग्रेस दोनों इस समय हाशिए पर हैं, दोनों मिलकर चुनाव लड़ेंगे या नहीं लड़ेंगे इस पर भी ममता की सांसें अटकी हुई हैं। जानकार कह रहे हैं कि अगर वाम मोर्चा और कांग्रेस मिलकर चुनाव लड़ते हैं तो फिर कहीं ना कहीं हंग असेंबली की सूरत बन सकती है। bjp यानी सत्ता से बाहर धकेली जा सकती है, ऐसा बहुत से लोगों का मानना है। वैसे कुछ जानकार ये भी कहते हैं कि bjp के लिए सत्ता हासिल कर पाना इस बार bengal में बहुत मुश्किल होगा। 294 विधायक की विधानसभा है जिसमें bjp हो सकता है 100 से ज़्यादा पार कर जाए, ये भी बहुत बड़ी कामयाबी होगी, लेकिन सत्ता में आना थोड़ा मुश्किल होगा। ये इसकी वजह ये मानते हैं कि 2019 के लोकसभा चुनाव में bjp ने 41% वोट हासिल किए, करीब 18 सीटें जीती। ममता से 3% वोट कम था, 3-4 सीटें ही कम थी। लेकिन पेच यहीं फंसा हुआ है। देखा गया है कि bjp जहां लोकसभा चुनाव में अच्छा करती है, उसी जगह जब विधानसभा के चुनाव होते हैं तो bjp का वोट परसेंटेज कहीं 4, कहीं 6, कहीं 8, कहीं तो 10-12% तक गिरा है। अगर bengal में भी ये परंपरा कायम रहती है और 4 से 12 के बीच का औसत हम 6 या 7% को लेते हैं तो फिर bjp के लिए मुसीबत हो सकती है। खैर, हम bengal पर आगे भी बात करते रहेंगे। bengal पर आप लोग भी बहुत कुछ हमसे सुनना चाहते हैं, हम भी आपसे बहुत कुछ सुनना चाहते हैं। सुनने सुनाने का सिलसिला जारी रहेगा। कल हम तफसील से bihar पर के साथ साथ bengal पर भी बात करेंगे, ख़ास तौर से bengal पर, कि आखिर वहाँ खूनी संघर्ष होता है तो क्यों होता है, किसके कहने पर होता है। शुक्रिया।
ABP news आपको रखे आगे।